जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में।
मैं हूं राजेश, तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब नहीं किया साथ में सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
इन्होंने आते ही आज यकीन करें कि ये इस कदर इस कदर अफसोस की बात है। ये हैं Arundhati Roy. 2010 में इन्होंने तकरीर की थी तो इनके ऊपर जो है वो जनाब वहाँ पर गद्दारी का मुकदमा चलाया जा रहा है।
इन्होंने क्रॉस बॉर्डर जो मुबैना तौर पे Pakistan को कहते रहते हैं ना कि आप क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म करते हैं, ये करते हैं, तो उन्होंने उसकी बजाय सिक्योरिटी का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया।
सही।
एक ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल ओवर आर्चिंग किस्म की चीज़ ले ली जिसके तहत टेररिज्म भी शामिल हो जाता है।
ये बड़ी अजीब सी एक स्टार्ट गवर्नमेंट बड़ी अजीब से अंदाज में हो रही है। ये पता नहीं पहले से ज़्यादा ये फार राइट पे चले जाएंगे तो कैसे जाएंगे, क्या होगा मुझे नहीं पता। मोदी जो थर्ड टाइम आए हैं वो प्राइम मिनिस्टर मोदी, लेकिन ये अजीब सा स्टार्ट ही बड़ा अजीब सा हो रहा है।
लेकिन जो Pakistan से मुताल्लिक़ कहा ना, उन्होंने कहा कि Pakistan का मामला ज़रा डिफरेंट इसलिए है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म वहाँ से होता है और अब हमें इस पे इसका कोई सोल्यूशन निकालना पड़ेगा।
सही।
Latest इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक Pakistan में पैदा होने वाला हर बच्चा दो लाख अस्सी हज़ार रुपए का मकरूज होगा, क्योंकि Pakistan का मजमूई कर्ज छियासठ हज़ार पाँच सौ पैंसठ अरब हो चुका है।
Arundhati Roy to be prosecuted over 2010 Kashmir remarks.
इस वक्त भारत की तरफ से एक बिग मूव सामने आई है। भारत 30 प्लेसेस ऑफ तिब्बत के नेम्स रीनेम्स करने लगा है।
तो ये एक बड़ी अफसोसनाक बात हुई है।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने लेखिका Arundhati Roy और कश्मीर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अंतर्राष्ट्रीय कानून के पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर शेख शौकत हुसैन के खिलाफ 14 साल पुराने मामले में गैर कानूनी गतिविधियां अधिनियम की धारा 45(1 के तहत मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है। दिल्ली के कोपरनिकस रोड स्थित एलटीजी ऑडिटोरियम में 21 अक्टूबर 2010 को आजादी ओनली वे नाम से एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था, जिसमें Arundhati Roy और प्रोफेसर शौकत हुसैन ने शिरकत की थी। दोनों पर उस कॉन्फ्रेंस के दौरान भड़काऊ भाषण देने और कश्मीर को भारत से अलग हिस्सा बताने का आरोप है। इसे लेकर 27 नवंबर 2010 को सोशल एक्टिविस्ट सुशील पंडित ने रॉय और हुसैन पर एफआईआर दर्ज करवाई थी।
सुशील पंडित की शिकायत पर दिल्ली पुलिस ने मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट के निर्देश पर मामले में एफआईआर दर्ज की। अपनी शिकायत में पंडित ने आरोप लगाया था कि कॉन्फ्रेंस के दौरान Arundhati Roy सहित कई अन्य वक्ताओं ने अपने भाषण में सार्वजनिक शांति और सुरक्षा को खतरे में डाला।
इन्होंने आते ही आज यकीन करें कि ये इस कदर इस कदर अफसोस की बात है, ये वहाँ पे बड़ी ज़बरदस्त खातून है और मैं बिल्कुल यानी आखिर में कोई इंसान तसव्वुर करता है ना कि ये हरकत भी होगी। ये हैं Arundhati Roy. अच्छा, इन्होंने खुदा जाने कितनी किताबें लिखी हुई हैं इन्होंने, ठीक है ना। ये जो है वो पावर पॉलिटिक्स और गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स और ये बुकर्स प्राइज़, दुनिया के पता नहीं कितने इन्होंने अवार्ड्स लिए हुए हैं और ज़बरदस्त वहाँ की एक ये राइटर हैं और ह्यूमन राइट्स पे पूरी दुनिया में अगर कोई बड़ा नाम शुमार होता है तो ये हैं। 62 इयर्स इनकी एज है और बड़ी कमाल की खातून है। अब जनाब इनके ऊपर जो है वो 2010 में इन्होंने एक तकरीर की थी और 2010 में इन्होंने तकरीर की थी तो इनके ऊपर जो है वो जनाब वहाँ पर गद्दारी का मुकदमा चलाया जा रहा है 2010 के कमेंट्स। और कमेंट्स क्या थे इनके, ये मैं गार्डियन अगर दिखाऊं आज का 21, आ, ये Arundhati Roy to be prosecuted over 2010 Kashmir remarks. अच्छा, वॉशिंगटन पोस्ट ये कह रहा है कि ट्वेंटी इंडिया सेज के novelist Arundhati Roy could be tried against anti terrorism law. अच्छा, उन्होंने कहा यह था इंडिया टुडे ट्वेंटी, ये ये जो है ना ये बड़ी अजीब सी एक स्टार्ट गवर्नमेंट बड़ी अजीब से अंदाज में हो रही है। ये पता नहीं पहले से ज़्यादा ये फार राइट पे चले जाएंगे तो कैसे जाएंगे, क्या होगा मुझे नहीं पता। मोदी जो थर्ड टाइम आए हैं वो प्राइम मिनिस्टर मोदी, लेकिन ये अजीब सा स्टार्ट ही बड़ा अजीब सा हो रहा है। और पहले तो यहाँ से जो बात हुई तो उसका भी कोई जवाब पॉजिटिव नहीं आया उनकी तरफ से, ठीक है उनकी, लेकिन ये जो बात है ना ये बड़ी बहुत अजीब बात है। फिर आउटलुक, अच्छा इन्होंने कहा क्या था जिसके ऊपर इनको ये ट्वेंटी सेकेंड इन्होंने 2010 की स्पीच में कहा था कि कश्मीर जो है वो इंडिया का इंटीग्रल पार्ट नहीं है, तो ये जो है जिसके ऊपर वो उनका लॉ एक्टिव हुआ है और उसमें इनके ऊपर गद्दारी का मुकदमा चलाया जा रहा है।
जी।
ये जो कॉन्फ्रेंस हुई थी इसमें सैयद अली गिलानी मरहूम भी मौजूद थे और इन्होंने वहाँ पर ये जो है उस ज़माने में ज़ाहिर है कि वहाँ के हालात बड़े ख़राब थे, तो इन्होंने किसी जगह पे कहा था कि ये अभी डिसाइड नहीं हुआ।
इस वक्त भारत की तरफ से एक बिग मूव सामने आई है। भारत थर्टी प्लेसेस ऑफ तिब्बत के नेम्स रीनेम्स करने लगा है। भारत ने यह फैसला किया है कि तिब्बत के थर्टी प्लेसेस को रीनेम किया जाए और ये फैसला उस वक्त सामने आया है कि जब इससे पहले कुछ अर्सा पहले चाइना की तरफ से एक मूव सामने आई थी और चाइना ने अरुणाचल की थर्टी प्लेसेस को रीनेम करने की बात की थी। तो अब क्या ये मोदी सरकार का एक पंच है चाइना के लिए? सिर्फ यही नहीं कि हम इसकी सिग्निफिकेंस पे बात करेंगे कि ये खबर कितनी इंपॉर्टेंट है, बल्कि इसके साथ साथ हम इस पे भी बात करेंगे कि मोदी सरकार के इख्तदार संभालने के बाद नरेंद्र मोदी साहब की हुकूमत की तरफ से ये एक चाइना के लिए बड़ा पंच या मुक्का ये बताता है कि भारत की फॉरेन पॉलिसी क्या होगी। लोग इसको ये कह रहे हैं कि मस्कुलिन, एक मस्कुलर मूव है ये। मैं इसको इस तरह इसलिए नहीं देखती कि ये जवाब आया है, ये टिट फॉर टैट है। ऐसा नहीं है कि इंडिया ने खुद से अपनी तरफ से कोई एक्सपेंशन की बात की हो, क्योंकि भारत की तरफ से कभी भी हमें एक्सपेंशन की या कहीं पर कब्जे की बात नहीं नज़र आती या सुनाई देती। ये इसलिए मुझे एक मस्कुलर मूव दिखाई नहीं देती कि इससे पहले चाइना इस तरह की बात कर चुका है। तो ये बड़ी नपी तुली मूव है, वो इस तरीके से कि चाइना की तरफ से भी थर्टी प्लेसेस के नाम रीनेम किए गए थे अरुणाचल में, और एग्जैक्टली इंडिया की तरफ से भी थर्टी प्लेसेस को ही रीनेम किया जा रहा है तिब्बत में। लेकिन चाइना की तरफ से अरुणाचल में प्लेसेस को रीनेम करना इतनी बड़ी बात इसलिए नहीं है कि तिब्बत जियोग्राफी जो उसकी है, जियोग्राफिकल जो सिचुएशन और कंडीशन है वहाँ पर, वो ज़्यादा बड़ा मसला है अरुणाचल से। अरुणाचल एक वैसा डिस्प्यूट नहीं है जैसा कि इंटरनेशनल लेवल पर और कई कंट्रीज जिसको एक्सेप्ट करते हैं और मानते हैं, तिब्बत बड़ा मसला है। तो मेरा ख्याल ये है कि भारत की तरफ से ये कदम और ये फैसला बड़ा सोच समझ कर किया गया और वाकई ये एक पंच की तरह है, क्योंकि चाइना के लिए ये बहुत बड़ी मुसीबत होगी।
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो दोस्तों यहाँ पे समाप्त करेंगे। भाषण करने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन आपका भी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। फिलहाल दोस्तों आपसे विदाई लेंगे, मिलेंगे और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।